जय हिंद एवरीवन। तो I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे और जितने भी बच्चे यार हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं किसी न किसी एक होप के कारण जुड़े हुए हैं कि यहाँ से हम अपनी तैयारी कर रहे हैं NTSE की, तो भैया जो भी चीज़ें कराएंगे वो हमारे लिए बेस्ट तरीके से करा रहे होंगे। तो ये हमारी पूरी जिम्मेदारी बनती है यार कि आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से और कंप्लीट मैनर में कराने की, ठीक है। तो मैंने अगर साइंस का ठेका लिया है तो मैं साइंस की चीज़ें आपकी एग्जाम से पहले कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगा। उसमें एक पहला कदम जो कि न्यू ईयर की गिफ्ट की तरह भी आप लोग ट्रीट कर सकते हो, तो कमेंट करके एक बार ज़रूर बताना कि कैसा आपको ये सरप्राइज लगा, कैसी चीज़ें आप फील कर रहे हो। और जितनी मैं एक प्रॉमिस यहीं पे पहले ही कर रहा हूँ कि जितनी भी चीज़ें मैं पढ़ाऊँगा उस लेक्चर में, उससे ज़्यादा ना तो आपसे NTSE में पूछा जाएगा और ना ही उससे कम पूछा जाएगा। क्लियर? जितनी भी चीज़ें मैं क्लासेस में कराऊंगा, जितने भी क्वेश्चंस कराऊंगा, बस आपका काम होगा उसको ऑनेस्टली सॉल्व करना, ऑनेस्टली कॉन्सेप्ट को समझना, बस इतना आपका छोटा सा काम होगा जो कि हर स्टूडेंट को करना ही करना है जब भी वो किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन अगर कर रहा हो। तो यहाँ पे देख सकते हो सरप्राइज यार, जो कि आप सभी लोगों को पहले से कुछ बच्चों को पता होगा, कुछ बच्चों को नहीं पता है, जस्ट उन्हीं के लिए वीडियो में बना रहा हूँ। जिन बच्चों को पता है कमेंट में जरूर बताना कैसा आपको ये लगा plan. Complete plan for physics, that is हम पूरी की पूरी फिजिक्स कर रहे हैं, क्लास नाइन्थ प्लस क्लास टेंथ दोनों की बात कर रहा हूं यहाँ पे, मैं सिर्फ नाइन्थ की नहीं बात कर रहा हूं। कंप्लीट फिजिक्स मतलब नाइन्थ प्लस टेंथ के जो फिजिक्स है दोस्त, हम एक महीने में ही कंप्लीट कर रहे होंगे। क्लियर? और जो भी चीज़ें होंगी इसकी पूरी की पूरी शेड्यूल मैं यहाँ पे जो दिखाऊंगा उसकी गूगल शीट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके डेली का डेली आप शेड्यूल देख सकते हो, कौन सी क्लास किस दिन है और कौन सा चैप्टर कब होने वाला है, कितने दिन में होने वाला है, हर एक चीज़ यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। क्लियर? तो शुरुआत करते हैं। जो सबसे पहले शेड्यूल की बात करेंगे यार, उससे पहले मैं बोल देता हूं कि मैं अभी ये चीज़ें आपकी फिजिक्स के लिए आ रही हैं और बहुत ही जल्द सेम चीज़ केमिस्ट्री के लिए भी मैं बताऊंगा कि क्या मैं केमिस्ट्री के लिए प्लान आपके लिए किया हूं। वैसा ही सेम चीज़ मैं बताऊंगा आपको बायो के लिए कि बायोलॉजी के लिए मेरी क्या प्लान्स है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि मेरी अगर ये भाई मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आप हमारे साथ जुड़े हो, ठीक है, आपको सारी चीज़ें मैं कराऊं, आपको सारी चीज़ें मैं पढ़ाऊं, तो वो सारी चीज़ें मैं करूंगा। क्लियर? फिजिक्स की बात होगी तो फिजिक्स अपन कर लेंगे, केमिस्ट्री कर लेंगे और बायोलॉजी भी कर लेंगे। तीनों चीज़ें हम बहुत ही जल्द बहुत ही अच्छे तरीके से करेंगे ताकि हमारा जो टारगेट है दोस्त फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी वो इस बार हम अचीव करके रहें। बिल्कुल हम जिस टारगेट को सोच के बैठे हैं उस टारगेट को अचीव करके ही आगे बढ़े। क्लियर? तो जल्दी बताना कैसी अभी तैयारी चल रही है और कैसी तैयारी आप सोच रहे हो अगले एक महीने बाद आपकी होगी। तो अभी का एक्सपीरियंस और लास्ट का एक्सपीरियंस दोनों एक बार जरूर शेयर करके बताना। क्लियर? अब शेड्यूल की बात करूं मैं तो शेड्यूल यार मैंने तीस, तीस दिसंबर से ही आपको बता दिया, सारी चीजें आपकी चल रही हैं। पहले हमने दो चैप्टर्स ऑलरेडी कर लिए हैं, मोशन, ठीक है, motion and forces and LNM, हमने दो चैप्टर पहले से ही कर रखा है, फोर्सेस एंड एलएनएम, ये दो चैप्टर पहले से ही हो चुके हैं और वे भी आपके कल ही कंप्लीट हो चुका था।
अब जितने भी चैप्टर बचे हैं उनमें से मैं दो चैप्टर के लिए बता दे रहा हूं, डब्ल्यू पी ई एंड ग्रेविटेशन मैं बाद में कराऊंगा, अभी वो सिर्फ प्लस वाले बच्चों के लिए हम कर रहे होंगे, ठीक है। तो जो बच्चे प्लस में हैं उनके लिए बेनिफिशियल होगी अनअकैडमी की सब्सक्रिप्शन जो बच्चे लिए होंगे, बाकी जो बच्चे नहीं लिए उनके लिए भी मैं बताऊंगा कि मैं कब कराने वाला हूं। क्लियर। तो आज है भाई चार तारीख, ठीक है, तो हम चार तारीख के शेड्यूल की बात करते हैं। तो आज अपनी हीट एंड टेम्परेचर होने वाली है साढ़े आठ पी एम पे। बाकी की सारी क्लासेस आपकी हो चुकी हैं और जितनी क्लासेस मैंने बताई हैं, जितनी भी क्लासेस मैंने पढ़ाई हैं, एक गारंटी यहीं से दे रहा हूं कि एक बार क्लासेस को देखना, ठीक है, तुम खुद समझ जाओगे कि अगर तुम्हें पेन नहीं डोलाना आ रहा था, फिजिक्स के क्वेश्चन देखने के बाद तुम्हारी पेन हिलने लगेगी, ठीक है, तुम्हारे हाथ उठने लगेंगे, तुम्हारी पेन चलने लगेगी, तुम सारे के सारे क्वेश्चंस एक बार अटेम्प्ट करना शुरू कर दोगे। इतनी तक मैं गारंटी अभी तक के लेक्चर्स जो मैंने कराए हैं उनमें से मैं तुम्हें दे रहा हूं। तो मेक श्योर एक बार पहले लेक्चर्स देखना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, क्लियर, या फिर डायरेक्ट अनअकैडमी पे कुणाल पांडे सर्च कर लेना, वहां पे भी आपके लेक्चर्स मिल जाएंगे। जितने भी फ्री लेक्चर्स अभी तक हुए हैं एक एक लेक्चर पिक करके देख लो, सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस वहां पे पड़े हुए हैं। बाकी या फिर डिस्क्रिप्शन में गूगल शीट की लिंक है, उस शीट पे जाओ, एक एक लिंक क्लासेस की जो नेम होंगी उनके जस्ट सामने आपको दिख रही होंगी, तो वहां से भी आप विजिट करके चीजों को देख सकते हो। अगर कोई कोड पूछा जाए आपसे एंट्री कोड, तो कुणाल पी टेन आप यूज कर लेना, मेरी क्लासेस है तो मेरी कोड आप यूज कर सकते हो, क्लियर। इसके बाद फोर जनवरी, फिफ्थ जनवरी, सिक्स जनवरी, सेवन जनवरी, हर दिन का प्लान है। मैं हर वीक में दो दिन ऑफ दूंगा। इसमें आपको क्या करना है दोस्त, हमें सिर्फ पढ़ाई ही नहीं करनी, हमें साथ साथ रिवीजन भी करते हुए चलना है। पढ़ाई ही नहीं कि बस रटे जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, समझ में कुछ नहीं आ रहा। आप पढ़ो, फिर बीच में दो दिन ले लो रिवीजन का, ताकि आपकी केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो हो उसको भी साथ साथ कंप्लीट करते हुए चलो। डेली वन आवर क्लास होगी, ठीक है, डेली वन आवर क्लास होगी। आराम से खाना पीना खा के साढ़े आठ बजे मैंने इसलिए टाइम रखा है कि आराम से सारी क्लासेस खत्म कर लो, खाना पीना खा के जस्ट एकदम रिलैक्स मोड में आओ, क्लियर, एकदम रिलैक्स मोड में आओ। साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ से साढ़े नौ तक आपकी डेली क्लास होगी, साढ़े आठ से साढ़े नौ एक एक क्लास अटेम्प्ट करो। एक एक टॉपिक मैं बता रहा हूँ, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे उस पर ज़्यादा केयरिंग के साथ हम कर रहे होंगे, और जितने भी थोड़े से अगर लेसर पार्ट होंगे तो उनको और अच्छे से करने की कोशिश करेंगे, क्लियर, किसी को छोड़ेंगे नहीं। बाकी दस जनवरी से क्लास टेंथ आपका शुरू हो जाएगा, लाइट हम कर रहे होंगे, लाइट पार्ट टू कर रहे होंगे, लाइट थर्ड पार्ट, इसके बाद ह्यूमन आई कंप्लीट कर रहे होंगे और दोनों का मिक्स पोल भी कर रहे होंगे, क्लियर। बीच बीच में मैं आपके डाउट सेशन भी लेते रहता हूं, तो डाउट सेशन के लिए आपको गूगल शीट हमेशा प्रॉपर चेक करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको अपने डाउनलोड कर लो, जो भी तुम्हें करना हो वो करके रख लो, ताकि तुम्हें हर शेड्यूल पता चलता रहे, क्लियर। इसके बाद मैं बात करूं तेरह को तो ह्यूमन आई, चौदह को अपना क्विज होगा, ठीक है, टोटली क्विज बेस होता है, वन आवर कंप्लीट। इसके बाद सत्रह जनवरी को बात करूं तो इलेक्ट्रिसिटी होगी दोस्त, अठारह को इलेक्ट्रिसिटी सेकेंड, थर्ड होगी इलेक्ट्रिसिटी अपनी उन्नीस जनवरी को, बीस को अपना होगा पोल क्विज ऑन इलेक्ट्रिसिटी।
21 जनवरी को मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट होगा, 22 को मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, फिर 23 को अपनी हॉलीडे रहेंगी, दैट इज जिस दिन आप एकदम रिलैक्स हो, एकदम आराम से पढ़ाई करो, कोई दिक्कत नहीं है, रिवीजन करो या फिर जितने भी तुम्हारे पेंडिंग वर्क होंगे आप इस हॉलीडे के ड्यूरेशन में कर सकते हो। इसके बाद 24 जनवरी को बात करूँ तो magnetic effect of current and 25 जनवरी को बात करूँ तो आपका poll quiz on magnetic effect. तो आपकी जो भी सिलेबस है दोस्त वो हम ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जैन तक कंप्लीट कर रहे होंगे, क्लियर। उसके बाद जो भी टाइम बचेगा, जितने भी टॉपिक्स होंगे हम उनको फिर से रिवाइज करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ये कंप्लीट मैं बता रहा हूँ, ये रिवीजन नहीं करा रहा हूँ दोस्त, ये स्टडी करा रहा हूँ। जो बच्चे नए हैं उनके लिए बेस्ट ऑफर बोल सकते हो, बेस्ट अपॉर्चुनिटी बोल सकते हो कि एकदम स्टार्टिंग से पढ़ाई शुरू करो, एकदम लास्ट तक चीज़ों को समझो। इससे बेटर अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिल सकती कि लास्ट के वन मंथ में अगर दो साल में, दो ईयर्स में भी अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा है, मैं यहाँ से गारंटी दे रहा हूँ कि दो ईयर्स में भी अगर आपने कुछ चीज़ें नहीं पढ़ी हैं, कुछ भी नहीं पढ़ा है, तभी भी आपकी यहाँ से जो मैं करा रहा हूँ पच्चीस जनवरी तक फिजिक्स पूरी कंप्लीट हो जानी है। ऐसे ही केमिस्ट्री के लिए भी मैं चीज़ें जल्द बताऊंगा। बाकी आपसे अगर कोई इनविटेशन कोड मांगा जाए तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लियर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है बेटा, आप वहाँ से चीज़ों को ज्वाइन करिए। और जो टेस्ट सीरीज जिसके लिए मैं बार बार बोलता हूँ पहले से ही कि आप टेस्ट सीरीज जरूर देते रहिएगा, जितने भी चैप्टर्स हों आप टेस्ट सीरीज जैसे ही आप ज्वाइन कर सकते हो। Rankers NTSE, प्यारा सा काम करो, Rankers लाइव ऐप डाउनलोड करो, Rankers लाइव ऐप, वहां से जाके NTSE आपका टारगेट है दोस्तों, NTSE पे आप, आ, सेक्शन को चूज करिए, उसके बाद आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। देखो टेस्ट सीरीज का बेनिफिट क्या है, पहली चीज कि आपने मान लो दो टॉपिक्स पढ़े हैं, ठीक है, दो टॉपिक्स पढ़े हैं तो आपको टॉपिक वाइज वहां पे टेस्ट सीरीज मिलेगी। टॉपिक वाइज हमने Part Test, छोटे छोटे Part Test करके ऑलरेडी इतने Part Test वहां पे करे हैं, तो एक एक करके Part Test उठाओ, एक एक करके Part Test को करते जाओ, ठीक, क्लियर। तो आप जैसे एक चैप्टर पढ़े, दो टॉपिक पढ़े, उसका टेस्ट दे लो, आपका क्लियर हो गया कि आपने चीजें कितनी समझी हैं, ठीक है। टेस्ट सीरीज क्या मदद करती है, आपको ये बताती है कि आप कितना परसेंट चीजों को समझ रहे हो, ठीक है। टेस्ट का जस्ट ये मतलब होता है। तो मेक श्योर कि टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर Rankers लाइव ऐप डाउनलोड करिए, ठीक है, वहां से जाके आप जरूर ज्वाइन करें ताकि आप अपनी पढ़ाई को खुद पता लगा पाओ कि आप कितनी चीजें कर रहे हो, ठीक है। किसी के पास ट्रू मेंटर नहीं होता है, I know काफ़ी लोग इस चीज़ को प्रॉब्लम फेस करते हैं। टेस्ट सीरीज आप जैसे ज्वाइन करोगे, we will be your mentor, ठीक है, हम आपको गाइड कर रहे होंगे कि आपको कहाँ चीज़ें लैक कर रहे हो, कहाँ चीज़ें लास्ट टाइम पे कितना फोकस देना है और कितनी चीज़ें क्या-क्या करनी है, क्लियर। तो कमेंट करके जरूर बताना कैसा लगा आपको प्लान। एक महीने में पूरी फिजिक्स हम लोग कंप्लीट करेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं रात की क्लास में, बाय बाय।